गुरिवनी साथियों, बीकासूल जड कैपसूल के बारे मैं साथ में जान कर देता हूँ कि ये दवा क्या है या ये कैपसूल क्या है और कि लोगों को ये दी जाती है, रिकमेंट करे जाती है तो Bika Soul, Z capsule की बात करें तो ये FIJR Pharmaceutical दोरा बेची जाती है और Bika Soul एक plane होती है, एक Bika Soul जड होती है जिसके बात करने वाले हैं Bika Soul प्लस आती है और Bika Soul परफार्मेंस करके आती है तो मतलब Bika Soul नाम से काफी तरह की ये capsule multi-vitamin market में उगलब्द है Bika Soul जो plane है बहुत popular है और Bika Soul जड में Z से क्या difference है तो Z का मतलब यहाँ Jink से है तो जो plane Bika Soul होती है उसमें मिंदल्स होते हैं, एक calcium होता है, vitamin B complex और vitamin C होता है और इसमें वो सारी चीजे प्लस Jink हो जाता है, जिंक का रोल होता है immunity booster जैसा काम करता है, तो ऐसे लोग जिनको सरीर में infection है या infection से prevention चाहिए, ऐसे लोगों के लिए Jink helpful होता है बाराल Bika Soul, Z capsule की बात करें, तो इसमें vitamin B1 है, 10 mg, B2 10 mg, B3 3 mg, B12 15 µg, niacinamide 100 mg, fully gasted 1.5 mg, biotin है, जो कि बालों के लिए, hair के लिए, skin के लिए अच्छा होता है, इसके अलावा vitamin C है 150 mg, calcium है 50 mg, जो कि joints, bones और muscles के लिए अच्छा होता है, और साथ में Jink है 41.4 mg, तो यह सारी जो मैंने बताया है, यह ingredients से ऐसा कर सकते हैं, यह content list है Bika Soul, Z capsule की, और Z का जैसा कि मैंने बताया है, इसमें Jink Extra हो जाता है, तो Bika Soul से यह different है, कि इसमें Jink Extra होने से एक तरीके से आपके immune system आपका ज़्यादा मजबूत हो जाएगा, immunity boost हो जाएगी, किन condition में लिखा जाता है, किन condition में डाक्टर द्वारा recommend किया जाता है, दिया जाता है, चुकि Bika Soul सस्ता और बहुत popular है, इंडियन market में बहुत उपलब्द है, बहरा लगत Bika Soul Z capsule के यूज की बात करें, फायदे की बात करें, किन condition में लिखा जाता है, तो एक तो है कि मुझ के अंदर या जबान के अंदर छाला पड़ जाए, उस condition में डिक्मेंट किया जाता है, इसके अलाबा ये चुकि metabolism को enhance करता, boost करता है, जो B complex के vitamin होते हैं, इमका कामी होता है, ये protein, carb और fat के metabolism में helpful होते हैं, तो ताकत मिलते है, energy मिलते, stamina मिलती है, इसके अलाबा immune system boost होने से infection से लड़ने की मदद मिलती है, तो अगर आपको बार-बार infection हो रहा है, जैसे कि गलेग infection हो या, skin में bulge हो रहा हूँ, pneumonia या UTI हो रहा हो रहा है, तो ऐसे condition में या इसको दिया जा सकता है, इसके अलाबा vitamin C होने से ये bone healing मदद करता है, घाओ होता है, तो उसके बाद जल्दी वहील होगा, iron absorption मदद करता है, तो ऐसे लोग जिनको खून की कमी रहती है, उनमें मदद क होगी, और skin की health के लिए या ये नाकून है, उनकी health के लिए, hair fall के लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि इसमें biotin होता है, और इसके अलाबा chronic बहुत तरह की विमारिया जिसमें oxidative stress हम लोग बोलते हैं, उस condition में जूंकि इसमें vitamin C है, तो वो यूज होता है, और हड्यों को या ताकत के लिए, immunity के लिए, इसके अलाबा अगर कहीं छाले वारा पड़ रहे हैं, कमजोरी के लिए खोन की कमी है, तो ये कुछ condition है, जिसमें इसको recommend किया जाता है, बीका, सूल, jet capsule को, दोज की बात करें कैसे और कितने दिन तक maximum ले सकते हैं, कैसे लेना है, तो दिन में आप को एक capsule sufficient रहेगी, खाना खाने के बाद आप ले, पानी के साथ, simple पानी के साथ ले सकते हैं, कितने दिन तक लेना है, तो ये तो डिपेंड करता है, कि आप किसले लिखा गया है, एक हपते 15 दिन, 30 दिन, 2 महिने, 5 महिने तक लगा तर आप ले सकते हैं, इससे लंबा लेना है तो बीच में break करना पड़ेगा, gap करना पड़ेगा, उसके बाद दुबारा से ले सकते हैं, side effect कुछ खास नहीं है, बहुत अच्छे से tolerate होती है, कुछ लोगों को उल्टी dust इस तरह के समय से हो सकती, पेट में दर्द अगर ज़्यादा दिन तक लेते हैं, वैसे इसमें B complex vitamin ह साथ में कुछ मिनरल जैसे कि vitamin A, D, E, calcium, magnesium, magnesium, magnesium और potassium, जो कि इसमें नहीं होते हैं, बीकासूल जैड में नहीं होते हैं, वो बीकासूल प्लस वाली capsule में मिलेंगे, और जो बीकासूल performance capsule होती हैं, उसमें और भी चीजें add करी जाते हैं, जैसे कि amino acids हैं, चार-पांस तरह के जंसिंग हैं, कुछ natural extract हैं, उससे energy power system ना बढ़ाने मदद मिलती हैं, तो हलका हलका से variation हैं, बाहराल एक तो plain बीकासूल यूज करी आती हैं, और ये बीकासूल जैड भी धीरे देरे पापलर हो रहे हैं, इसकी पिछी की वजाई हैं, कि इसमें चिंक इक्ष्रा होने से ये infection से लड़ने में मदद करती हैं, इसलिए अगर बार बार आपको सर्दी खासी जूखाम जला खराब हो रहा है, तो उस condition में यूज कर सकते हैं, तो बीकासूल जैड के अंदर क्या होता है, कैसे लेना है, ये सारी बाते मैंने, एक साठ वीडियो में बताती है, थैंक्यो